नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राम वर्मा और स्वागत है आपका CG education news YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि यहां पर आपको Chhattisgarh के स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी की न्यूज़ लगातार आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहली जो खबर है वो दुर्ग से है। तो हेमचंद विश्वविद्यालय द्वारा इसी महीने सेमेस्टर परीक्षाएं ली जाएगी। 20 अगस्त के बाद परीक्षा आरंभ होने के साथ ही 31 तक पूर्ण हो जाएगी। विश्वविद्यालय के 20 से अधिक पाठ्यक्रमों में अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा परीक्षार्थी हिस्सा लेंगे, किंतु परीक्षाएं ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन, इस बारे में अभी तक जो डाउट है वो क्लियर नहीं हो पाए हैं। तो हेमचंद विश्वविद्यालय दुर्ग द्वारा सेमेस्टर परीक्षा की तैयारी जोरों पर की जा रही है। यूजीसी के निर्देश पर अगस्त माह तक परीक्षाएं पूर्ण कर ली जाएगी। विश्वविद्यालय द्वारा 23 अगस्त से परीक्षाएं आरंभ करने की तैयारी की जा रही है। वही अगस्त के अंतिम दिन 31 अगस्त को परीक्षा खत्म होने की बात हो रही है। तो यहाँ पर लेकिन ये ऑफलाइन होगी कि ऑनलाइन, इसके बारे में अभी तक कोई फैसला नहीं आया है। तो विश्वविद्यालय द्वारा जारी होने वाली सेमेस्टर परीक्षाएं को लेकर अभी जो कुल विश्वविद्यालय के शिक्षा विभाग और विश्वविद्यालय के कुलपति द्वारा प्राचार्यों के संग होने वाली बैठक में अभी ये तय होगा कि ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है रविशंकर विश्वविद्यालय से आ रही है। तो पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय में रत्न विज्ञान कोर्स का कोर्स शुरू कर दिया गया है। विश्वविद्यालय की वेबसाइट में इसके लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसे प्रथम वर्ष में दो सेमेस्टर होंगे। छात्रों को रत्न पत्थरों की कटिंग और पॉलिशिंग के बारे में पढ़ाया जाएगा। द्वितीय वर्ष में एडवांस डिप्लोमा के तहत चार सेमेस्टर होंगे। इसमें कटिंग पॉलिशिंग अलावा के अलावा ज्वेलरी डिजाइन के बारे में जानकारी दी जाएगी। अंतिम वर्ष यानी कि तृतीय वर्ष में वीओसी डिग्री के तहत छः सेमेस्टर होंगे। इसमें छात्रों को जेम्स एंड ज्वेलरी इंडस्ट्री और प्रोफेशन की जानकारी दी जाएगी। इस पाठ्यक्रम में बारहवीं के छात्र दाखिला ले सकते हैं। स्किल डेवलपमेंट के तहत स्किल कंपोनेंट क्रेडिट में प्रथम वर्ष में साठ, द्वितीय में बहत्तर, तृतीय वर्ष में एक सौ आठ छात्र एडमिशन ले सकेंगे। जनरल एजुकेशन में प्रथम वर्ष में चौबीस, द्वितीय वर्ष में अड़तालीस और तृतीय वर्ष में बहत्तर छात्र को इसका लाभ मिलेगा। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो यहाँ पर भिलाई से है। तो असेसमेंट के में 1560 स्टूडेंट को जीरो अंक है। दूसरे सेमेस्टर का परिणाम रुक गया है और ऐसा भी हो रहा है कि हर दिन सौ से ज़्यादा छात्र जो है अंक सूची में सुधार के लिए टेक्निकल यूनिवर्सिटी पहुंच रहे हैं। तो यहाँ पर जो है सीए और टीए में शून्य देने की वजह से छात्रों को बैक लग गया है। इसकी वजह से वह आगे सेमेस्टर की परीक्षा में शामिल हो रहे, लेकिन उनके परिणाम रोके गए नतीजे में आ जा रहा है। करंट सेमेस्टर की अंक सूची नहीं होने की वजह से वे फॉर्म जमा नहीं कर पा रहे हैं। उनके सामने परीक्षा देने की संकट खड़ी हो गई है। हालांकि ऐसे छात्रों को तकनीकी विश्वविद्यालय ने बिना फॉर्म के ही परीक्षा देने की अनुमति दी है ताकि उनका समय बच सके। उनसे परीक्षा के दौरान ही फॉर्म जमा कराने की प्रक्रिया कराई जाएगी। अंक सूची में संशोधन या फिर अन्य त्रुटियों में सुधार के लिए तकनीकी विश्वविद्यालय में पहले सौ रुपये शुल्क लिया जाता था। कोरोना के कारण विश्वविद्यालय प्रशासनिक भवन में लगने वाली भीड़ और संशोधन मामले कम करने के उद्देश्य से त्रुटि सुधार शुल्क पाँच गुना बढ़ाकर पाँच सौ रुपये कर दिया गया है। फिर भी आवेदन आने की संख्या कम नहीं हुई है। हर दिन औसत अस्सी से सौ आवेदन आ रहे हैं। इसकी वजह से विश्वविद्यालय का काम भी बढ़ गया। शिकायत लेकर हर जिले से छात्र पहुंच रहे हैं। तो शिकायत के लिए जगदलपुर, बिलासपुर, राजनांदगांव, कवर्धा, बालोद, धमतरी, अंजोरा, रायपुर स्थित शासकीय और निजी इंजीनियरिंग और पॉलिटिकल कॉलेज पॉलिटेक्निकल कॉलेजों के छात्र हैं परेशान हैं। निजी कॉलेज के छात्र किसी तरह अपना अंक सुधरवा रहे हैं, लेकिन शासकीय पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग महाविद्यालयों में शिक्षकों की मनमानी चल रही है। उनके मार्क्स सही मार्क्स की सही जानकारी नहीं दी जा रही है। यहाँ के छात्रों को डिटेन किया गया है, उन्हें बैक की पात्रता दी गई है। अब यहीं पर जो कुल सचिव है CSVTU भिलाई के, वो कह रहे हैं कि छात्रों की परेशानी और, और हर दिन आ रहे आवेदन को देखते हुए CSVTU के प्रशासनिक भवन में अलग से करेक्शन सेल बनाया जाएगा। इसमें छात्रों के लिए आवेदन लिए जाएंगे, वहां से संबंधित विभाग को उनके आवेदन भेजे जाएंगे और आवश्यक संशोधन के बाद छात्रों को उसकी जानकारी दी जाएगी। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो यहाँ पर बिलासपुर से है। तो छत्तीसगढ़ी भाषा को प्राथमिक व पूर्व माध्यमिक स्तर पर माध्यम बनाने पेश जनहित याचिका acting chief justice Prashant Mishra व जस्टिस एन के चंद्रवंशी के डिजाइन डिवीजन बेंच में स्वीकार कर ली है। इसके साथ ही शासन के स्कूल शिक्षा विभाग व माध्यमिक शिक्षा मंडल को नोटिस जारी कर दो सप्ताह के भीतर जवाब मांगा है। अगली सुनवाई दो हफ्ते बाद होगी। याचिका में बताया गया कि राज्य के कई लोक कलाकार इसी भाषा में परफॉर्म करते हैं। कई साहित्यकार, लेखक, नाट्यकार इसी भाषा में काम करते चले आ रहे हैं। दूसरी ओर रविशंकर विश्वविद्यालय रायपुर में एमए छत्तीसगढ़ी का कोर्स पिछले छः सालों से चल रहा है। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो वो CG BOARD को लेकर आ रही है। तो कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं में एनसीईआरटी पाठ्यक्रम लागू होने के बाद छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल ने कक्षा दसवीं और बारहवीं की भाषा में विशिष्ट एवं सामान्य की अवधारणा को समाप्त कर दिया है। नए शिक्षा सत्र से प्रथम भाषा हिंदी, द्वितीय भाषा अंग्रेजी और तृतीय में दोनों को छोड़कर शेष अन्य भाषाएं रखी गई हैं।
उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो वो कोरबा से आ रही है। तो जिले में मेडिकल की शिक्षा जल्द शुरू कराने की कवायद तेज हो गई है। शासन की ओर से कोरबा मेडिकल कॉलेज के लिए तिरपन विशेषज्ञ चिकित्सकों का स्थानांतरण किया गया है। नवीन पद स्थापना के लिए पुरानी संस्थाओं से उन्हें मुक्त कर दिया गया है और अगले एक दो दिन में ज्वाइनिंग हो जाने की बात कही जा रही है। नेशनल मेडिकल कमीशन से निर्धारित नॉर्म्स के अनुसार अकादमिक स्टाफ की व्यवस्था पूर्ण हो गई है। अब अगली कड़ी में केंद्रीय टीम के निरीक्षक के उपरांत मान्यता व प्रवेश संबंधी अनुमति प्राप्त करने हर संभव तैयारी की जा रही है। नवीन चिकित्सा महाविद्यालय में आगामी सत्र से चिकित्सा शिक्षा शुरू करने की कवायद के तहत अकादमिक व्यवस्थाएं पूर्ण करने की कवायद तेज कर दी गई है। इसके बाद अगली खबर जो आ रही है वो बिलासपुर से आ रही है। तो छत्तीसगढ़ के साथ छात्रों को अब robotics, artificial intelligence, machine learning पर शोध व नवाचार के लिए अब दूसरे राज्यों में स्थित लैब पर निर्भर नहीं होना पड़ेगा। इंटर्नशिप या प्रोजेक्ट कार्य भी यहीं संभव होगा। अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी में एक करोड़ की लागत से नवीन तकनीक पर आधारित रोबोलैब का निर्माण किया जा रहा है। अटल विश्वविद्यालय के बिरकोना स्थित परिसर में इसका निर्माण कराया जा रहा है। छात्रों के लिए सर्टिफिकेट कोर्स, इंटर्नशिप और प्रोजेक्ट कार्य कराया जाएगा। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो अंतागढ़ से आ रही है। तो अंतागढ़ में 2006 से संचालित महाविद्यालय की आज 15 साल हो चुके हैं, किंतु विडंबना यहाँ है कि महाविद्यालय में आज तक सिर्फ तीन संकाय कला, वाणिज्य एवं माइक्रोबायोलॉजी ही पढ़ाए जा रहे हैं। अंतागढ़ ब्लॉक में 60 ग्राम पंचायत व कई आश्रित ग्राम है जिनमें सैकड़ों छात्र छात्राएं इस महाविद्यालय के भरोसे है, किंतु अंतागढ़ ब्लॉक के हायर सेकेंडरी स्कूलों में गणित व जीव विज्ञान जैसे जरूरी विषयों की पढ़ाई की जाती है। वहां से उत्तीर्ण होकर बच्चों के पास इन विषयों को आगे जारी रखने का विकल्प नहीं है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र से आए बच्चों की आर्थिक स्थिति कमजोर होने की वजह से भानु प्रताप या कांकेर जाकर पढ़ाई कर पाना उनके लिए संभव नहीं होता। प्राचार्य दीपक देवांगन ने बताया कि प्रभारी प्राचार्य दीपक देवांगन ने बताया कि महाविद्यालय में भवन एवं कमरों की कमी है तो किसी और संकाय का सोच भी नहीं सकते। जितने कमरे हैं उतने में ही बड़ी मुश्किल से कक्षाएं संचालित की जाती है। इसके बाद अगली खबर जो आ रही है वो अम्बागढ़ चौकी से आ रही है। तो ब्लॉक मुख्यालय में स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी मीडियम स्कूल का ताला नहीं खुल पाया है। यहाँ ना शिक्षकों की भर्ती हुई है और ना ही स्कूल खुलने का समय निर्धारित किया गया है। इसको लेकर अंग्रेजी मीडियम स्कूल में दाखिला लेने वाले बच्चों के साथ उनके पालक भी परेशान हो गए हैं। ब्लॉक के करीब 500 से अधिक बच्चों ने इंग्लिश मीडियम स्कूल में प्रवेश लिया है, पर ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों स्तर पर पढ़ाई शुरू नहीं होने से विद्यार्थियों की परेशानी बढ़ गई है। खबर है कि स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी मीडियम स्कूल की स्कूल शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया के बाद ही खुलेगी, लेकिन शिक्षकों की भर्ती कब होगी इसका जवाब किसी के पास नहीं है। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है वो तो यहाँ पर कोविड से अनाथ हुए बच्चों को पीएम केयर फॉर चाइल्ड योजना के तहत 10 लाख रुपए तक की सहायता राशि दी जाएगी। यह राशि बच्चों को 23 साल यानी युवा होने के बाद दिया जाएगा। इसके लिए विभाग द्वारा चिन्हित कर फॉर्म भराया जाएगा। अगली खबर जो आ रही है वो राजनांदगांव से आ रही है। तो शिक्षा अधिकार कानून के तहत वर्ष 2021-22 में गरीब बच्चों को निजी संस्थाओं में दाखिला दिलाने के लिए ऑनलाइन आवेदन मंगाए गए थे, जिसका सत्यापन 5 अगस्त सुबह 10 बजे से नोडल अधिकारी एवं प्राचार्य प्राप्त आवेदनों की जांच करेंगे। उसके बाद 6 अगस्त को बच्चों को दाखिला देने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो बिलासपुर से आ रही है। तो पंडित सुंदरलाल शर्मा मुक्त विश्वविद्यालय का पंचम आभासी दीक्षा समारोह बुधवार को उत्साहपूर्ण माहौल में संपन्न हुआ। समारोह में कुलपति डॉक्टर वंश गोपाल सिंह ने 12 शोधार्थियों को पीएचडी की उपाधि और 13 मेधावी को स्वर्ण पदक प्रदान कर सम्मानित किया। आभासी समारोह में बेटियों का दबदबा रहा। समारोह की अध्यक्षता राज्यपाल व कुल कुलाधिपति अनुसुईया उइके ने किया। मुख्य अतिथि के रूप में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की वर्चुअल उपस्थिति रही। प्रावीण्य सूची में स्थान बनाने वाले पांच होनहारों को तीन तीन पदक प्रदान किए गए। इनमें एमए राजनीति शास्त्र के विद्यार्थी कंदाला श्रीनिवास, चंद्रशेखर श्रीनिवास, डोलेश्वरी एमए संस्कृत की छात्रा कविता, एमएससी गणित से चंपूराम नागवंशी शामिल थे। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है कोरबा से, तो मैट्स मैट्स विद्या विश्वविद्यालय द्वारा मैनेजमेंट स्टडीज एवं रिसर्च फैकल्टी के अंतर्गत जुमा शाह को पीएचडी की उपाधि प्रदान की है। उन्होंने सो शीर्षक एम्प्लॉइज पर performance with reference to steel industries of Raipur के ऊपर शोध कार्य किया था। उसके बाद अगली एक और पीएचडी उपाधि दी गई है, तो डीपी विप्र महाविद्यालय की प्राध्यापिका डॉक्टर सुचि चौधरी को मनोवैज्ञानिक विषय पर पीएचडी की उपाधि प्रदान की गई है। इसके पूर्व भी उन्हें डॉक्टरेट की उपाधि मिल चुकी है। उसके बाद मनसा शिक्षा महाविद्यालय कुरुद भिलाई में सहायक प्राध्यापक पद पर कार्यरत नमिता गौराहा को पंडित सुंदरलाल शर्मा विश्वविद्यालय द्वारा शिक्षा विषय में पीएचडी की उपाधि प्रदान की गई है। उन्होंने अपना शोध कार्य डॉक्टर बीना सिन्हा के कुशल निर्देशन में पूर्ण किया है। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है बिलासपुर से, तो रामा वैली कॉलोनी रायपुर रोड निवासी ओम गुप्ता पिता शरद कुमार गुप्ता एलसीआईटी के छात्र है। उन्होंने अपना नाम इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज करा लिया है। ओम ने श्री शिव रुद्राष्टक को एक मिनट चौदह सेकंड में बोलकर पूरा किया है। उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो बेमेतरा से, तो बेमेतरा विधानसभा क्षेत्र के सलदा में आयोजित साइकिल वितरण व लोकार्पण कार्यक्रम में बेमेतरा के विधायक आशीष छाबड़ा बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। विधायक आशीष छाबड़ा पूरे विधि विधान से पूजा पाठ कर नवीन प्राथमिक शाला भवन निर्माण कार्य 10 लाख, आईसीटी लैब निर्माण कार्य 6 लाख, आईसीटी लैब में टाइल्स निर्माण 1.5 लाख का फीता काटकर लोकार्पण किया। साथ ही सरस्वती साइकिल योजना अंतर्गत 17 छात्राओं को मिठाई खिलाकर साइकिल वितरण किया। उसके बाद अगली खबर जो आ रही भिलाई नगर से, तो तकनीकी विश्वविद्यालय के यूटीडी में छः विभाग छः विभागों में टेम्पररी फैकल्टी भर्ती के लिए 8 अगस्त से इंटरव्यू लिए जाएंगे। इंटरव्यू 13 अगस्त तक चलेगा। ऑनलाइन इंटरव्यू में परख परखे जाने के बाद ही कैंडिडेट को सिलेक्शन लेटर जारी किया जाएगा। तो छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय के यूटीडी के विभागों में 18 असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति की जाएगी, जो कि पूरे तरह से अस्थायी होगी। अस्थायी रूप से होने वाले इस नियुक्ति में असिस्टेंट प्रोफेसर को एक मुश्त बासठ हज़ार पाँच सौ सैंतालीस रुपये दिए जाएंगे। गौरतलब है कि तकनीकी विश्वविद्यालय के सभी विभागों में संविदा नियुक्ति के भरोसे ही कार्य लिए जा रहे हैं। उसके बाद अगली खबर रायपुर से, तो प्री बीएड और प्री डीएलएड के लिए ऑनलाइन आवेदन की 5 अगस्त को यानी कि आज अंतिम तिथि है। इसके बाद अभ्यर्थी दोनों परीक्षाओं के लिए 6 अगस्त से 8 अगस्त तक त्रुटि सुधार करा सकेंगे। व्यापम के अनुसार 20 अगस्त को प्रवेश परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र जारी हो हो जाएंगे तथा 29 अगस्त रविवार को सुबह 10 से सवा बारह बजे तक प्री बीएड तथा दोपहर 2 से चार बज के पंद्रह मिनट तक प्री डीएलएड परीक्षा होगी। उसके बाद राजनांदगांव से खबर आ रही तो शासकीय आईटीआई राजनांदगांव में सत्र 2021 से प्रारंभ होने वाले व्यवसाय के लिए ऑनलाइन आवेदन 8 अगस्त 2021 तक आमंत्रित की गई है। अभ्यर्थी computer operator and programming assistant, NCVT विद्युत कार फीटर, NCVT, mechanical diesel NCVT, welder NCVT तथा सोलर टेक्नीशियन इलेक्ट्रिक एनसीवीटी के सीटों पर प्रवेश के लिए आवेदन कर सकते हैं। विभाग की वेबसाइट के ऑनलाइन एप्लीकेशन 2021 पर इंटरनेट के माध्यम से आवेदन पत्र रजिस्ट्रेशन किया जा सकता है। उसके बाद अंबिकापुर से आ रही है तो छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर द्वारा शैक्षणिक सत्र 2021-22 में प्रवेश के लिए पीपीटी सहित अन्य तकनीकी एवं गैर तकनीकी पाठ्यक्रमों में परीक्षा हेतु रजिस्ट्रेशन एवं परीक्षा की तिथियां घोष की घोषणा कर दी गई है। जारी आदेश अनुसार प्री पॉलिटेक्निक टेस्ट परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि उनतीस जुलाई 2021 से प्रारंभ हो रही है। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 15 अगस्त होगी। आवेदन पत्र में त्रुटि सुधार 16 से 18 अगस्त तक किया जाएगा। इसके बाद 7 सितंबर से प्रवेश पत्र जारी किए जाएंगे। शासकीय पॉलिटेक्निक अंबिकापुर के प्राचार्य ने बताया कि यहाँ परीक्षा भारत सरकार तथा राज्य शासन द्वारा समय समय पर कोरोना संक्रमण रोकथाम हेतु जारी गाइडलाइन का पालन करते हुए जारी की जाएगी। उसके बाद धमतरी से खबर आ रही है तो पीजी कॉलेज धमतरी में बीए, बीकॉम, बीएससी, बीसीए प्रथम वर्ष में प्रवेश के इच्छुक विद्यार्थी पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय के पोर्टल में ऑनलाइन आवेदन सबमिट करें। अंतिम तिथि 17 अगस्त 2021 है। आवेदित विद्यार्थियों की सूची महाविद्यालय को प्राप्त होने पर महाविद्यालय प्रशासन द्वारा प्रवेश मार्गदर्शिका निर्देश के अनुरूप पात्र विद्यार्थियों की प्रावीण्यता क्रम की सूची महाविद्यालय के वेबसाइट एवं सूचना पटल में प्रसारित की जाएगी। उसके बाद धमतरी में जिला रोजगार एवं स्वरोजगार मार्गदर्शन द्वारा 5 अगस्त को प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया जाएगा। सुबह 11 से शाम 4 बजे तक कंपोजिट भवन कमरा नंबर 45 में आयोजित इस प्लेसमेंट कैंप में निजी क्षेत्र के नियोजकों द्वारा एफएससी सेल्स कंप्यूटर ऑपरेटर एवं सेल्स ऑफिसर के कुल 14 पदों पर भर्तियां की जाएगी। रोजगार कार्यालय से मिली जानकारी के मुताबिक ऐसे आवेदक जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक और शैक्षणिक योग्यता बारहवीं स्नातक अथवा कंप्यूटर स्नातक हो, वे प्लेसमेंट कैंप में साक्षात्कार में शामिल हो सकते हैं। तो अगली खबर जो आ रही है जांजगीर चांपा से, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू उत्कर्ष योजना अंतर्गत 2021-21 में चयनित विद्यार्थियों के दस्तावेज का परीक्षण जांच कर काउंसलिंग की कार्रवाई के लिए जिला स्तर पर समिति गठित की गई है। जिले के चयनित विद्यार्थियों के दस्तावेज का परीक्षण जांच एवं काउंसलिंग 6 अगस्त को सुबह 11 बजे से जांजगीर स्थित सहायक आयुक्त आदिवासी विकास कार्यालय में किया जाएगा।
उसके बाद अगली खबर जो आ रही है तो कोरोना काल में ज़िले में करीब दस प्राइवेट स्कूल में ताले लग गए हैं। यहाँ जो कारण बताया गया है इसके हिसाब से इन स्कूलों में दर्ज संख्या कम होने की जानकारी दी गई है। हालांकि कुछ स्कूल बंद हो, होने वाले स्कूलों का समिति का निर्णय बताया गया है। खास बात यह है कि इन स्कूल में पढ़ाई कर रहे बच्चे अब कहाँ जाएंगे इसका जवाब नहीं है। विधानसभा में जो जानकारी स्कूल बंद होने के मामले में दी गई है उसमें TS memorial school Binjkot, Saraswati Shishu Mandir Bunga, Asin Shishu Mandir Pusalda, Saraswati Gyan Mandir Pratapganj, landmark school Kashichua, Adarsh Vidya Mandir Kusmura, Amriteshwar public school Vrindavan, Lions public school Gadau Umaria और स्वर्गीय रमेश चंद्र मुकेश पटेल परसदा शामिल है। तो ये था दोस्तों छत्तीसगढ़ के शिक्षा से जुड़ी हुई तमाम खबरें। अब ये खबरें आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए तथा ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।